फरी एक कोखत हुम इहुल प्रजापती आप सर्वेनू स्वागत करूछ उमारी यूटूब चैनल नी अंदर आजे आपने इंटर्यू क्वेस्चन विशे डिस्कसन करवाना छिए के जे व्यक्ती BSC, MSC थहल छे ए स्टूडन्ट जे पर्टिकुलर केमेस्ट्री सब्जेक्ट दरावे छे अने कोई फार्मा कंपनी अथवा बिजी कोई पन कंपनी नी अंदर जाई छे तो आने इंटर्यू माटे क्वेस्चन केवा प्रकारना पूछाई सके अने विद्यार्थीना मनमा मुझबन रहे छे के इंटर्यू कई रिते पूरू थसे के वा अंसर आपवा तो BSC अने MSC जे फ्रेशर स्टूडन्ट छे एना माटे आ वीडियो बाउज इंपोर्टन छे तो आजे आपड़े जोईसू इंटर्यू क्वेस्चन जे माँ प्यलो पहले जक्वेस्चन जे जियर्आ अपने फार्मा कम्पनी अंदर हैं थो सेव्टी शे के मिइकल कम्पनी मां थो पहले तो सेफ्टी शेव्टी शे आपऑenne क्या राखवा साउ शेव्धा नी छेए शेवी तो पहले चलख और आँँको श खे होज電 इन द लेबोरेटरी जे केमिकल नी साथे आपने काम करवानु छे केमिकल उछडे ने आपनी आँख मा पड़े नहीं एवा कम्प्लेट आँखने कवर करे एवा सेफ्टी गूगल्स नी जरूर पड़ से एसीवाई बिजू छे ग्लाउज वीर अडिस्पोजीबल ग्लाउज एस प्रोवाईड इन द लेबोरेटरी वाइल हैंडलिंग अ हजार्डस मटेरियल रिमूव द ग्लाउज बिफोर एक्जिटिंग द लेबोरेटरी जरूर लेबन बार जाओ छे त्यार्डस मटेरियल रिमूव करी देवाणाँ आने ये सेफटी जग्या छे त्याने रीमूव करवा माव से फरीध यानों उप्योग करवानों थसे नहीं आने त्रीजू छे एपरन एपरन नी जरू पड़ से क्यों एपरन जोई है वियर फूल लेंद लॉंग स्लीव लेबोरेटरी कोट और केमिकल रेजिस्टन्ट एपर अने जे केमिकल एपर पड़े तो आपने नुक्षान न थाए ये वो एपरन जोई है तो त्राण वस्तु नी जरू पड़ से गलव्स गोगल्स अने एपरन आ त्राण वस्तु जरू जरूर शे एना पच्छी नेक्स्ट क्वेशन छे वाट इस ओर्गेनिक केमिस्ट्री आ प्रोपर्टीज, कंपोजिशन, रियेक्शन, एन प्रिप्रेशन ओफ कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड शुक्या छे के ओर्गेनिक केमिस्ट्री से ने कही सु तो कोई स्ट्रक्चर छे एनी प्रोपर्टी चेक करवा नी छे एनू कंपोजिशन सु छे शेनू बनेलू छे येक्शनों सु छे अने प्रिप्रेशन शु बनावानू छे कार्बन कंटेनिंग कमपाउंड बनावाना छे मोश्टली जे ओर्गेनिक कंपाउंड छे एनी अन्दर कार्बन अने हाइड्रोजन रहीला छे ए सिवाई एनी अन्दर इंकलूडिड नम्बर ओफ अदर एलिमे होई सकत्य छे पंड कार्बन और आईड्रोजन तो हसे अने वधारा नाजी हसे यह अन्दर नाइट्रोजन छे ओक्सिजन छे है एलोजन छे फोसफरस सिलीकौन सलफर आवा वधाई अंदर यहिस्व फार्मा कंपनी छहें लेब होए तो यहिस्व brahim लेब होए तो यहिस्व da arcimento क्लेव तरे कान्टरोण देटमेंस न्यां कई है एन कमपास एलेके समावू के all activity that bring an analysis into a statistical control एलेके एवी quality control मा एवी तमाम activity नो समावेश्थाय चे जे statistically control मा होय अने एनू analysis करवामा आवेश्थाय निंहेंस्ट्क्वेस्ट नमबर चार ओडिज्पाट और डाइलउएंट वफ्सहत्य शुच याद्याס ईध अंडियुएंट शुच्वाया थे fellow activities इन्यो आउसीव कि ऐड्युक्राइनलन्ञ ट्रींबर तो एलिकोर्ट सुच है के कोई मोटा अथवा तो आखा सेंपल नो एक नानो भाग छे अथवा तो यहने सब सेंपल तरीके ओड़क्वमावाँ चे जैंके आपने 100 ml स्वोल्यूशन लईए अन एमा थी 0.1 ml जितलू स्वोल्यूशन लेवानु आए अन्ने एनो आपने उप्य कोट तरीके ओड़की सु तो एलिकोर्टेटले संपून भाग होए मोटो भाग चे केमिकल नो आखेमिकल एनालिसिस अत्वा तो बीजी को यह भी ट्रीटमेंट होए यहमा यहने एक्स्ट्रेक्ट करवा मावे चे यहने अलग पाडवा मावे चे एक प्रकानी आखेमिकल नो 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 आखे पन जनरली आपड़े पाणी नो सॉल्वंट तरीके नो उप्योग करिये छे डाइलूट करवा माटे नेक्स्ट क्वेशन नुबर पांच वाट इज टाइट्रेशन टाइट्रेशन सुझे टाइट्रेशन is a technique where a solution of non-concentration is used to determine the concentration of an unknown solution शु करवानूँ छे टाइट्रेशन एक प्रक्रिया छे एक टेक्निक छे के जेना द्वारा आपड़े a non-concentration छे एनू सॉल्वंट चेक करवानूँ छे by help of non-solution जेनू तमें concentration जानों छो एनू उप्योग करिने a non-concentration दरावता solution नू concentration चेक करवानू छे एनू टाइट्रेशन तरीके उड़की सुझे जेमके आपणे acid beat titration जोईये छे के जेमा जानी ता पदार्थ नू concentration तमें ब्यूरेट मा बरो छो औने a non-solution लई औने फ्लास्क मा लिये छे इंडीकेटर राख्ये छे औने titration करिये छे टाइट्रेशन नी एंड मा एंड पोइंट आपने कलर चेंज जूआ मड़े छे तो आज ये प्रोसेस से थाई अने जे अन्नान पदार्थ नू concentration चेक करियो एन्ने आपणे titration तरीके उड़की जो एना पछी what are the type of titration तो अलग-अलग प्रकार नू टाइट्रेशन थाई सके छे एमा एना टाइप नी अंदर चार प्रकार ना टाइट्रेशन छे जेमा पहलू छे acid-bait titration, precipitation titration, complexometric titration अने चोथू छे redox titration acid-bait titration आपणे दरेक जणने BSC-7-1-3 लाइने अतव तो 11-12 नी अंदर पण acid-bait titration करया छे जेमा नौन-solution होए जेनू concentration आपणे जाणिया छे एन्ने आपणे ब्यूरेट मा लेई सू अन्ने अन्नोन जेनू आपणे concentration जाणता ना थी एवू solution आपणे पिपेट द्वारा 10 ml के पचे ml कॉनिकल फ्लास्क माली ये छे अन्ने titration करिये छे तो आ बद्धा जे titration जेने आपणे शू गईशू acid-bait titration precipitation titration एकले एवू titration जे प्रक्रिया जेर में precipitate उत्पन थाए छे अवक सेपन अनुमापन तरीके पण इन्ने ओड़किये छे एन्ना पचे जे complexometry EDTA जान उप्योग थाए छे ये प्रकाना titration ने complexometry titration के शू रैडॉक्स titration oxidation और reduction process तती हुआ है बने बेगी असे जेने आपने रैडॉक्स titration तरीके ओड़की शू तो oxidation एकले जे राशानी प्रक्रिया दर में oxygen उमेरा है hydrogen दूर थाए oxygen के वाक से reduction एकले oxygen दूर थाए hydrogen उमेरा है तो एवी प्रक्रिया जेनी अंदर oxidation और reduction बनने खाई शे तो एने आपने शू कही शू रैडॉक्स titration रैडॉक्स प्रक्रिया जारी के ओड़क्वामा आपस है एना पच्छी question number seven what is molarity molarity is a unit of concentration expressed as the number of moles of dissolved solute per liter of solution एक लीटर वाडू solution होया एनी अंदर ओगड़ेला द्राव्याना मोलनी संख्याने molarity तरीके ओड़क्विया छे है तो एमाटे solution के लोग जोएश है एक लीटर एना पच्छी molality molality साने गई सो तो पेलामा एक लीटर मा ओगड़ेला द्राव्याना मोलनी संख्याने गई सू अई टोटल मोल ओफ अस सोल्यूट कंटेंड इन किलोग्राम ओफ सोल्वंट केटला मोल सोल्यूट कंटेंड राहला छे एक किलोग्राम सोल्वंट नियंदर एने मोला लीटी तरीके ने उड़क्वामा आवसे तो छेलूँचे normality what is normality normality as the number of gram equivalent to solute that is present in a one liter solution so the unit of normality is gram per liter एक लीटर द्रावण मा ओगडेला द्राव्यना gram equivalent ने अपने normality तरीके उड़क्वी सूँ जेमके equivalent weight नक्की करवानो एने वैच नो तो एने वैच नो equivalent weight जे 40 gram छा तो 40 gram एने वैच ने लहिने आपने एक लीटर द्रावण ने अंदर वह गाड़ी सू और जे solution बन से एनी normality one normal के वास है एना पची what is a melting point and boiling point melting point आने boiling point सूच है a melting point melting point is the temperature at which a solid become a liquid at normal atmospheric pressure शुक्या छे melting point एउच है कि ए temperature ज्या solid compound सेमा तही जास है liquid मा convert थाए छे liquid थाए जास है melt थाए जास है तो ए temperature ने अपने melting point कही सू तो एउने उच्छ है boiling point at the temperature at which the vapor pressure of liquid equals to the pressure surrounding the liquid and liquid change to vapor एला मासू अदू solid छे liquid मा जाई छे हवे सू दोसे liquid ने एट्टू temperature आप माम आव है कि liquid से हमां convert थाए जास है वेपर नी अंदर चेंज थाए जास है तो ए temperature ने आपने सू कही सू boiling point तरीके ओड़की सू तो आवा melting point कही रीते लेवो आवा question पर पुछाई छके कि तमने melting point लेता आवड़े छे तो कही रीते लेई सकाए तो एना related पन वीडियो जोओ होई तो आई बटर उपर थी तमने ए वीडियो नी लिंक मर से अने नीचे description नी अंदर पण अनी वीडियो नी लिंक पण मुखवामा आवशे त्याथी तमने melting point कही रीते लेवो ए पन तमने जोई सक्षो एना पाँछी question number अग्या what is pH pH सूच pH stands for hydrogen potential potential of hydrogen तरीके ने उडख्वामा आवशे it's referred to the concentration of hydrogen ion in the solution solution नी अंदर hydrogen ion नों concentration केटलो छे जे चेक कर जए जने आपने pH तरीके उडख्वामा आवशे आम साधी वेक्ख्या जुआमा आवे तो pH इटले H प्लस ion नों concentration केटलो छे एच एक करे जने pH केवाई तो pH related बीजा क्विस्चन आ आई बटन नी अंदर तम्वे जुआ मड़ से अने एनी link पन नीचे description box नी अंदर मड़ से के pH सूच है pH नी range केटली pH सेना वड़े नक्की करवामा आवे छे pH नक्की करवाना पैरामिटर सूच है pH नक्की करवामा आटे जे instrument वप्राइस है pH मिटर तो यहने कैलिब्रेट कही रीते करी सका है आप बद्दीज माहिती दमने आव वीडियो माथी मड़ से यहना पछी define a HPLC HPLC सूच है high pressure liquid chromatography अत्वा high performance liquid chromatography बे वस्तु बुलाई छे high performance पन बुलाई छे high pressure पन बुलाई छे high pressure liquid chromatography HPLC is a chromatographic technique that can separate a mixer of compound and is used in biochemistry and analytical chemistry to identify, quantify and purify the individual component of the mixer तो सूच है HPLC एक chromatography techniques छे के जेनी अंदर mixer माहिता रहला compound ने separate करे छे एनो उपयोग जे छे biochemistry अने analytical chemistry नी अंदर mixer मा रहला individual जे component कया कया प्रकार ना छे एने ओडखवानू काम करे छे अने एनू quantify करूँ अने purify करवानी प्रोसेस पन HPLC द्वारा थाई छे नेक्स्ट जोई है क्वेस्टन नमबर तेर वाट इस बफर सॉलीशन तो पी एज मीटर जेने केलिब्रेट करवा माटे जे सॉलीशन वपराई छे एक प्रकार ना बफर सॉलीशन छे तो आ बफर सॉलीशन सू छे असुलीशन वूस पी एज इस नोट अल्टरेट तो एने ग्रेटर एक्स्टेंट बफर सॉलीशन वपराई जे जे एक प्रकार ना बफर सॉलीशन जे जे नि अंदर थोडा प्रमाण मा एसीड के बेज याड करवा मावे तो पन ये सॉलीशन नी पी एज बदलाती न थी तो ए सॉलीशन एसु का इसु बफर सॉलीशन तरीके ओड़क्वामा आवे जे अब बफर सॉलीशन केतला होए केवा प्रकार ना होए एनो पड़ एक वीडियो छे जे पी एज मीटर नामना प्राक्टिकल नी अंदर आपेलो छे जे बी एसेसे आम फाइवने शिक्सना प् जेने एनमार तरीकी ओड़क्वामा आवे छे औरना पाछी question number 15 what is the use of UV spectrometry UV spectrometry नो use शूज है a UV visible spectroscopy or a spectrophotometry is a quantitative techniques used to measure how much a chemical substance absorbs light M क्या हमागे छे कि UV spectroscopy छे एक प्रकानी टेक्निक छे के जेनों उप्योग chemical substance है केटली light ने absorb करी छे केटली सोसी छे यहने measure करवा माटे वपराई छे जेने UV spectrometry तरी के ओड़ के जो next question number 6 what is a qualitative analysis qualitative analysis सूच है a qualitative analysis is the determination of non-numerical information about a chemical species chemical species नी non-numerical जे information छे example would be observing the reaction is creating a gas आमाँ सू करवानू आवे के औपजर करवानू आवे के reaction करे ली छे तो ए दर्मियान gas उत्पन थाई छे bubble यहामाँ ती निकड़े छे आपजर करवानू आपजर करवानू छे नहीं कोई प्रकार ना नंबर नहीं आवे नंबर निकड़े यहामाँ आवे भानूचर टॉटल डिटर्मिनेशन आव नौननुमेरिकल इनफर्मेशन चे जन्यने क्वालिटेटिव अनलीसिस थरीके ऊड़क्वावाज अन्या पाजी सत्तर्मों प्रस्ण वत इस quantitative पिलोधू qualitative आछे quantitative analysis quantitative analysis is any method used for determining the amount of chemical in sample जे sample आपिवसे यहनी इंदर अलग-अलग प्रकाना chemical रहेला छे तो कया-कया chemical रहेला छे यहने determine करें छे यहने quantitative analysis थरीके उड़क्वा मावस है हैना पाछी question number 8 what is distillation distillation साने कहीशू distillation is the process during which a liquid is heat to boiling point in order to vaporize शुकर्षू liquid ने heat करवानू छे अने heat थताई liquid छे वेपर मां convert थे जासे देन condensed back into a liquid ए वेपर थेगी छे एने शुकर से condenser द्वारा एने liquid मां convert करवा मावस है और ए इंप्योरीटी छे एने अलग थे प्योर कंपाउंड तमने पाछो मड़े छे जे स्वाल्यूशन छे क्यों मड़ से प्योर मड़ से अनि इंप्योरीटी जे छे अलग थे जासे तो आ प्रोसेस जैने शुकरिशू दिस्टिलेशन तमें water distillation मुक्ए छे जिमादी Distilled Water तमें तिया करोछो काकर का तो RBF जोले तमें पानी लोग सो युँने गरम करो छोboys und vehement से पहलाaeda तोार्व मारेल रीम पैंड़ Wert और करल्वक्षे अने लाश मान दमें दूम्यन द्वारा सोले hammy होनिन प्याहा लिक्वीड गरम थायू एमा थे वेपर बनी वेपर छे आगण जत्ता कंदेंसर द्वारा ठंडी थासे अने एमा थे लिक्वीड बनी जासे आम प्योर लिक्वीड छे अलग मरसान मिक्सर मां इम्पुरिटी से रही जासे यहना पाची क्वेस्टन नमबर ओकनी इस हाव टू प्रिपेल डायलूट सोलूशन डायलूट सोलूशन करी ते बनाई शकाए डायलूशन इस दे प्रोसेस ओफ डिक्रीजिंग दे कॉंसंट्रेशन अफ सोलूट इन सोलूशन सुक्या छे ते कॉंसंट्रेशन घटाडवानी वाद करी ली छे बहुँ स्ट्रोंग से यहने सुकर सभी विक करी दे से तो डायलूशन इक प्रोसेस चे जे डिक्रीजिंग दे कॉंसंट्रेशन ओफ अ सोलूट इन सोलूशन सोलूशन नी अंदर एला सोलूट छे यहनू कॉंसंट्रेशन छे गटार से यूजुवली सिंप्ली बाइ मिक्सिंग विट मॉर सोलूट लाइक एडिंग मॉर वाटर टू दे सोलूशन खणी वख़त आपने सो करिये से के सोलूशन नी अंदर पाणी एड करिये से वाटर एड करवा थी सो दोसे जेते सोलूशन छे डाइलूट से जह से तो सलूशन ने डाइलूट करी रिते करवू के एसीड छे तो एसीड ने डाइलूट करी रिते करी सकाए के यहाँ पाणी नाखू के पाणी नी अंदर एसीड नाखू तो आवा क्वेस्टन छे एना सॉलुशन जो आ माटे उपर आई बटना पे लूँछे त्यां थी धम्दे मड़ से के एसीड ने डाइलुशन करी रिते करी सकाए अने एनी लिंक जो भी होए तो नीचे डिस्क्रिट्शन बॉक्स थाइ सके एसीड ने तमें डाइलुट करी्ट करी रिते कर सो ऑली घ ना पाशही adding solute to the solution until a stage is reached where the solute appear as a solid precipitate or a crystal to form a highly saturated solution अजे saturated solution कई रिते बना भी सका है तो suppose के तमें एक solution लो छो एमा पाणी लिए छे पाणी नी अंदर NACL मिठू अगाड़ छो तो क्या सुधिया मिठू यानी अंदर नाक्ता जैशो नाक्ता जैशो एक समय हो आवसे के मिठू अगड़वानू बन दी जशे अने ए मिठाना प्रेसिपिटेट छे पाणी नी अंदर नीचे जमा थसे एना प्रेसिपिटेट तमने जुआ मड़से तो ए समय जे सॉलूइशन बनी ग्यून है ये सॉलूइशन है ए सुगईश्य Yum saturated solution आव स model napH nooZ जूईए छी आपने तो napH पाणी नी अंदर वारतो जवानू एक समय बहसे के पाणी नी अंदर एना येच अगड़वानू बंद धौन है करेलो छे यह एना पाझे क्वेस्ट नंबर एक क्वेस्ट हाउ टू प्रिपेर वन नॉर्मल सोलीशन ओफ एच्ची एल एच्ची एल नो वन नॉर्मल सोलीशन के रिदे बनाई सकाए तो एना माटे 83.54 ml of HCl इना वन लिटर तो शू करवानुए ना माटे 83.54 ml HCl लेवानों छे औने एक लिटर नी अंदर ओगाड़ा वानों छे औन जे सोलीशन बन से हैंने मेक अप करवानुँछे वन लिटर सुधी यह उन ही करवान के पहला पाणी लेवान पाणी लेवानों बिजू बाकी रेगेलू पाणी यहन एन अंदर एड़ करवानों ने सोलीशन छे वन लिटर सुधी मेक अप करवानुछे अवे या 83.54 ml केम लिदू छे तो एनी डिटर जो भी होई तो हाउ टू प्रिपेर वन नॉर्मल एच्चील सोलीशन एना माटे आई बटन उपर तमें क्लिक करो अने वीडियो छे हाउ टू प्रिपेर वन नॉर्मल एच्चील सोलीशन तो एनी अंदर डिटेल साथे आपेलू छे के 83.54 ml केम लिदू छे एना पच्छी क्वेशन नंबर 22 हाउ टू प्रिपेर वन नॉर्मल एच्च शोलीशन एच्च नू वन नॉर्मल सोलीशन माटे 40 ग्राम जे सूडियम हाइड्रोक्साइड एने एक लीटर द्रावण नी अंदर वगाडवारू छे तो आच 40 ग्राम केम लिएवू छे चालिस ग्राम माज केम नकी गरिवू आ वीडियो जे आई बटन नी अंदर बताव से एने अंदर बतावेलू छे के 40 ग्राम एने वज केम लिएवू अने आव वन नॉर्मल एने च्च शोलीशन करी ते बने छे तो बस आजना वीडियो मा आटले सुदी फरी मढई सुए एक नवा वीडियो साथे जे मा इंटर्यू ना रिलेटेड पण कोई क्विशन है तो आपने अने अंदर इनक्लूड करीसू थेंक्यू